आज हम लोग पढ़ेंगे विद्युत विभव की परिकल्पना करनी है और ये दो जगह करनी है आपको। एक बार तो आवेशित चालक गोलीय कोश के कारण विभव के मान की गणना करेंगे। इस टॉपिक के नोट्स का जो पीडीएफ है वो नीचे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक है, आप वहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। और इस टॉपिक को जब रिजल्ट पढ़ोगे तो उसके आधार पे जो न्यूमेरिकल संख्या 3.16 बुक के पीछे के जो आंकिक प्रश्न आते हैं वो आप लोग सॉल्व करेंगे, जिसका वो वीडियो ऑलरेडी मैं अपने चैनल पे अपलोड कर चुका हूँ। अब देखिए, बड़ा आसान है, विभव की अगर परिभाषा आपको आती है तो आप विभव के मान की गणना कर सकते हो। तो किस प्रकार से गणना की जाएगी वो देखिए। पहले कुछ कंसेप्ट आपको पता होना चाहिए। आपने विद्युत विभव व विद्युत क्षेत्र के मध्य संबंध पढ़ा, और संबंध क्या पढ़ा आपने कि E बराबर कितना होता है, माइनस डी वी बट्टा डी आर। तो मैं यहाँ से लिख सकता हूँ डी वी बराबर कितना होगा, माइनस का ई डी आर। अब दोनों तरफ क्या कर दो, समाकलन। तो वन डी वी का समाकलन कितना हो जाएगा, वी, और ये बन जाएगा माइनस के ई डी आर। तो एक तो ये सूत्र हम लोग काम में लेंगे, चालक व अचालक दोनों प्रकार के गोलों के कारण विभिन्न बिंदुओं पे विभव ज्ञात करने के लिए, ठीक है। दूसरा, आपको गाउस का नियम जो चैप्टर नंबर टू है उसके कुछ रिजल्ट पता होना चाहिए। तो गाउस के नियम की सहायता से, नियम की सहायता से आपने चालक गोले के, कौन से गोले की बात कर रहा हूँ बेटा मैं, चालक गोले के विभिन्न बिंदुओं पर विद्युत क्षेत्र का मान ज्ञात किया था। तो बाहर स्थित बिंदु पे, आउटसाइड पॉइंट के ऊपर विद्युत क्षेत्र का मान कितना आया था, के क्यू बट्टा स्मॉल आर स्क्वायर. सतह पे कितना आया था, के क्यू बट्टा कैपिटल आर स्क्वायर, जहां सतह पे कैपिटल आर और स्मॉल are क्या होते हैं, बराबर। और इनसाइड तथा उसके केंद्र पे विद्युत क्षेत्र का मान कितना आया था, जीरो। तो ये कुछ पुरानी बातें हैं जो इस डेरिवेशन करने के लिए आपको याद रखनी है। दूसरा, अगर आप एक बट्टा x square of D x का समाकलन करते हो तो समाकलन कितना प्राप्त होगा, माइनस एक बट्टा एक्स। ये मैं पहले भी सोल्व करवा चुका हूँ आपको, तो आप आ, देख सकते हैं। अब हम अपने कंसेप्ट पे आते हैं। हमें क्या करना है, विभव के मान की गणना करनी है। कब, जब बिंदु P, जो हमारा बिंदु P है वह गोले के बाहर स्थित हो, गोले के बाहर स्थित हो, ठीक है। तो ये हमने क्या ले लिया, एक चालक गोला। क्योंकि गोला चालक है इसलिए जितने भी आप आवेश दोगे सारे के सारे आवेश कहाँ प्राप्त होंगे, सतह पर। कितने आवेश हैं, क्यों। इस चालक गोले की त्रिज्या कितनी बोल दी, आर। केंद्र बिंदु कितना, ओ। और केंद्र से स्मॉल are दूरी पे बाहर की ओर बिंदु क्या है, पी।
और इस P बिंदु का विद्युत क्षेत्र मुझे पता है कितना होता है, के क्यू बटा स्मॉल आर स्क्वायर, ठीक है। अब मुझे पूछा गया है कि बिंदु P पर विभव बताओ कितना है। तो विभव की परिभाषा क्या कहती है कि अनंत पे किसको रखो, परीक्षण आवेश को, और अनंत से इस परीक्षण आवेश को या इकाई धनात्मक आवेश को विद्युत क्षेत्र के विरुद्ध इस बिंदु P तक लाने में जितना कार्य करना पड़ेगा वो कार्य ही इस बिंदु पे क्या उत्पन्न करेगा, विभव। मतलब कि यहाँ कुछ विभव तो होगा। तो इस विभव का मान कितना होगा, तो आउटसाइड बिंदु का विभव होगा माइनस समाकलन E outside of D R. देखो अभी मैंने सूत्र बताया V बराबर कितना होता है, माइनस ई डी आर। तो आउटसाइड पे निकाल रहे हैं इसलिए मैंने ओ लगा दिया बस। तो we outside बराबर कितना हो जाएगा, माइनस समाकलन ई आउटसाइड का मान आपको पता है कितना होता है, के क्यू बट्टा R square of D R. अब देखिए के क्यू कांस्टेंट है बाहर आ जाएगा, तो माइनस के के क्यू बाहर समाकलन एक बट्टा आर स्क्वायर डी आर. ध्यान देना लिमिट पुट करना ना बहुत जरूरी है। तो यहाँ वेरिएबल कौन है, डी आर। डी आर क्या है, विस्थापन है। सुनना ध्यान से, डी आर क्या है, विस्थापन। और विस्थापन किसका, विस्थापन परीक्षण आवेश का। तो लिमिट आपको रखनी आती है समाकलन में, यहाँ रखते हैं हम लोग प्रारंभिक लिमिट अर्थात इनिशियल लिमिट, और यहाँ रखते हैं हम लोग फाइनल लिमिट। देखो ये बिंदु क्या है, केंद्र। तो जो ये परीक्षण आवेश है उसका प्रारंभिक स्थिति कहाँ थी, केंद्र से अनंत दूरी पे। प्रारंभिक कहाँ था, केंद्र से अनंत। तो जो इनिशियल लिमिट रखोगे वो कितनी रखोगे, अनंत। और अंत में वो कहाँ आ जाएगा, अंतिम स्थिति फाइनल, वो आ जाएगा बिंदु P। और ये बिंदु P केंद्र से कितना दूरी पे है, R। तो अंतिम विस्थापन कितना रखोगे, R। तो इस प्रकार से लिमिट रखी जाती है। तो लिमिट क्या रखनी है, अनंत से कितनी, R। मैंने ऊपर बताया था one by x square of d x का समाकलन कितना होता है, माइनस एक बटा एक्स। इसी के आधार पर हम बोलेंगे माइनस के क्यू तो एज it is एक बटा आर स्क्वायर डी आर का समाकलन कितना होगा, माइनस के एक बटा आर होगा। और लिमिट क्या चल रही है, अनंत से आर. ये माइनस और माइनस क्या हो जाएगा, प्लस। तो बाहर स्थित बिंदु का विभव कितना हो जाएगा, के क्यू। अब लिमिट कैसे ओपन करते हैं, upper limit minus lower limit. R की जगह आर रखोगे एक बटा आर, माइनस आर की जगह रखोगे अनंत, एक बटा अनंत क्या होता है, जीरो। तो बताओ बाहर स्थित बिंदु पे विभव का मान कितना आया, के क्यू बटा आर. कोई दिक्कत नहीं है यहाँ तक, ठीक है। अब जो बिंदु बी है, दूसरा जो भाग है वो क्या है, यदि बिंदु P गोले के सतह पर स्थित हो, गोले के सतह पर स्थित हो, कहाँ स्थित हो बेटा? सतह पर। तब क्या करेंगे? तो सर चालक गोला है, त्रिज्या आर है, और यदि आप इस चालक गोले को आवेश देंगे तो आवेश कहाँ प्राप्त होंगे? सतह पर। इस बार केंद्र से आर दूरी पे सतह पे बिंदु क्या है? पी, जहाँ विभव के मान क्या करनी है? गणना। इस सतह के बिंदु P का विद्युत क्षेत्र मुझे पता है कितना होता है, के क्यू बट्टा कैपिटल आर स्क्वायर। और सतह पे होने का मतलब है कि कैपिटल आर और स्मॉल are क्या होगा? बराबर। तो हम अपने यूजेस के अकॉर्डिंग इसको के क्यू बट्टा कैपिटल आर स्क्वायर भी लिख सकते हैं और के क्यू बट्टा स्मॉल आर स्क्वायर भी लिख सकते हैं। बात पे ध्यान देना। अब आपको पता है विभव कैसे उत्पन्न होगा कि सर कहाँ जाओगे? अनंत पे। किसको रखोगे? परीक्षण आवेश को। और अनंत से जो इस परीक्षण आवेश को विद्युत क्षेत्र के विरुद्ध इस बिंदु P पे लेके आएंगे तो वहाँ क्या उत्पन्न होगा? विभव। अब चूंकि ये सतह पे है तो सतह के विभव का सूत्र कितना होगा? माइनस समाकलन E S of D R. भाई सूत्र तो वही है, सूत्र तो क्या है? V equals to minus E D R, लेकिन अब सतह पे है तो मैं वी एस ई एस लगा रहा हूँ, बस सरफेस लगा रहा हूँ। तो V S equal to minus, अब सतह का विद्युत क्षेत्र मुझे पता है कितना होता है, के क्यू बट्टा आर स्क्वायर। तो क्या लिखोगे आपके पास? समाकलन के क्यू बट्टा are square of D R. दिमाग में क्वेश्चन आ रहा होगा सर कैपिटल आर क्यों नहीं लिया? ध्यान दो, क्योंकि हम डी आर स्मॉल है तो इसके सापेक्ष ही समाकलन कर पाएंगे, इसलिए मैंने स्मॉल are के रूप में बदला है उसको बस। तो वी एस कितना हो जाएगा? माइनस के क्यू तो कॉमन है, समाकलन एक बट्टा R square of D R. वापस से हमें लिमिट रखनी है, मैंने लिमिट रखना पता है कि लिमिट कैसे रखते हैं, यहाँ इनिशियल लिमिट और यहाँ फाइनल है। विस्थापित कौन हो रहा है? विस्थापित हो रहा है परीक्षण आवेश। तो इस केंद्र से इस परीक्षण आवेश की प्रारंभिक विस्थापन कितना है? अनंत। और बाद में कितनी दूरी पे आ जाएगा आपके पास? सतह पे। और सतह की दूरी हम क्या मानते हैं? Capital R. तो लिमिट क्या रखोगे आप लोग? लिमिट रखेंगे अनंत से कितनी? Capital R. We surface बराबर कितना? माइनस के क्यू। एक बट्टा आर स्क्वायर डी आर का समाकलन कितना होता है? माइनस एक बट्टा आर होता है। अनंत से कितना? Capital R, minus minus plus हो जाएगा, तो we surface कितना हो जाएगा? के क्यू। और upper limit minus lower limit, small R की जगह capital R minus small R की जगह अनंत रख दोगे। एक बटा अनंत क्या होता है? जीरो। तो सतह का विभव कितना होगा? के क्यू बटा कैपिटल आर। क्लियर है? इतनी सी बात याद रहेगी आपको। अब जो अंतिम बिंदु है वो क्या है?
कि गोलीय कोश जो है उसके अंदर स्थित बिंदु पे हमें क्या करनी है, विभव के मान की गणना करनी है। तो जो गोलीय कोश है के अंदर स्थित बिंदु पर, अंदर स्थित बिंदु पर विभव के मान क्या करोगे, गणना। ये इंपॉर्टेंट है, बड़े ध्यान से सुनना इस टॉपिक को आप लोग। ये चालक गोला है और चूंकि चालक है तो आवेश दोगे तो आवेश कहाँ प्राप्त होगा, सतह पे प्राप्त होगा, नो डाउट। इसकी त्रिज्या कितनी बोल दी, कैपिटल आर। और इस बार क्या बोला, केंद्र ओ से स्मॉल are दूरी पे अंदर की ओर बिंदु क्या है, पी। और हमें इस पी पे क्या चाहिए, विभव। देखो चालक के अंदर कोई आवेश नहीं होता, अंदर की ओर आवेश कितना, जीरो। तो इसके अंदर स्थित बिंदु पे विभव भी कितना होगा, जीरो। जबकि चालक की सतह या सतह के बाहर विद्युत क्षेत्र होता है। तो अब इस बिंदु P तक विभव कैसे बनेगा? सर विभव बनाने का तरीका है, अनंत पे जाओ, किसको रखो, परीक्षण आवेश को, और अनंत से इस परीक्षण आवेश को इस विद्युत क्षेत्र के विरुद्ध बिंदु P तक लेके आओ, तब विभव उत्पन्न होगा। तो सर विद्युत क्षेत्र तो अलग अलग है, अनंत से सतह तक आएंगे तब तक तो विद्युत क्षेत्र मिलेगा, लेकिन जैसी सतह से अंदर जाएंगे विद्युत क्षेत्र कितना हो जाएगा, जीरो। इसका मतलब यहाँ विद्युत क्षेत्र एक समान नहीं है, विद्युत क्षेत्र क्या नहीं है, एक समान, वो अलग अलग दूरी पे विद्युत क्षेत्र का मान कैसा प्राप्त हो रहा है, अलग अलग। तो जब चीज़ें एक समान नहीं होती तो उनको हम समाकलन से सीधा सीधा नहीं ज्ञात कर सकते। तो वैसे तो सूत्र क्या है विभव निकालने का, वो होगा we inside बराबर समाकलन E of D R. Limit कैसे रखोगे, लिमिट हम रखेंगे प्रारंभ कहाँ से करेगा, अनंत से, और अंत में कहाँ आ जाएगा, बिंदु P, और बिंदु P की दूरी कितनी है, स्मॉल are. लेकिन ये जो विद्युत क्षेत्र है वो क्या नहीं है, एक समान नहीं है, समान नहीं है। तो ये विद्युत क्षेत्र कितनी जगह बदल रहा है, दो जगह। पहली जगह कहाँ बदला, अनंत से सतह तक बदल रहा है, सतह तक अर्थात कितनी दूरी तक, आर दूरी तक। और दूसरी बार कहाँ बदल रहा है, सतह आर से अंदर स्थित बिंदु तक, अंदर स्थित बिंदु तक, स्मॉल are तक। अनंत से सतह तक का विद्युत क्षेत्र हम कितना मान सकते हैं, ई सरफेस, और वो कितना होता है, के क्यू बट्टा कैपिटल आर स्क्वायर लिखो या क्या लिखो, के क्यू बट्टा स्मॉल आर स्क्वायर. जबकि सतह के अंदर अगर चले गए, मतलब अंदर स्थित बिंदु पे विद्युत क्षेत्र का मान कितना होता है, जीरो। तो सर ये दो विद्युत क्षेत्र हमारे पास होते हैं।
अगर ये विद्युत क्षेत्र दो जगह बदल रहे हैं तो हम इसका समाकलन भी कितनी बार करेंगे, दो बार। और समाकलन को दो बार तोड़ना, डेट is बोला जाता है लिमिट ब्रेकिंग, मतलब विभाजित कर रहे हो आप सीमा को, इसकी, इसकी लिमिट को। तो we inside कितना होगा, देखो मैं इसी बात को लिख रहा हूँ तोड़ के, देखो बेटा ध्यान समझना, पहुंचूंगा मैं बिंदु P तक, मैं अपनी दूसरे तरीके से समझाने की कोशिश कर रहा हूँ कि एक तो तरीका है कि अनंत से सीधे कहाँ आ जाओ, बिंदु P, या दूसरा तरीका क्या है, अनंत से पहले कहाँ पहुँचो, सतह तक, और सतह से कहाँ पहुँचो, बिंदु P तक। तो इसके अंदर आपको एक समान विद्युत क्षेत्र मिलेगा, तो इतने टुकड़े का विद्युत क्षेत्र एक होगा और इसके टुकड़े का विद्युत क्षेत्र एक जैसा होगा, तो हम समाकलन कर पाएंगे। लेकिन जब सीधा अनंत से कहाँ आते हैं, बिंदु P तक आते हैं, तो फिर हमें एक समान विद्युत क्षेत्र नहीं मिलता और हम गणितीय रूप से समाकलन नहीं कर सकते। मैं इसी बात पर फोकस कर रहा हूँ बार बार, इसलिए मैंने सीधा अनंत से P तक आने के बजाय पहले मैं अनंत से कहाँ आऊँगा, सतह तक, और फिर सतह से कहाँ आऊँगा मैं, अंदर स्थित बिंदु पे। इसलिए मैं इसकी लिमिट को कितनी टुकड़ों में ब्रेक करूँ, दो के अंदर। तो माइनस पहले कहाँ आना है, अनंत से सतह तक, तो E surface of D R, फिर माइनस साइन, इस बार सतह से कहाँ आना है, अंदर स्थित बिंदु तक, स्मॉल are तक, और ये कहलाएगा E inside of D R. Clear है? तो we inside बराबर माइनस, अब ध्यान दीजिए ये जो पूरी टर्म है हम पहले भी सोल्व कर चुके हैं, मैंने अभी जस्ट ऊपर सोल्व किया है, और क्या सोल्व किया है कि माइनस समाकलन E surface of D R का सॉल्यूशन कितना होता है, के क्यू बट्टा आर होता है। कितना होता है बेटा, के क्यू बट्टा आर. तो हम डायरेक्ट भी लिख सकते हैं कि इसका सॉल्यूशन कितना होगा, के क्यू बट्टा आर माइनस, देखो ये पूरा तो एक ही बार में सोल्व हो गया, लिख देना ऊपर जैसे सोल्व किया वैसे ही करेंगे। और ई इनसाइड का मान कितना होता है, जीरो। अगर ये जीरो रखोगे तो पूरी टर्म भी क्या हो जाएगा, जीरो। तो जो अंदर की ओर बिंदु होगा उसका विभव कितना होगा, के क्यू बट्टा आर. अर्थात अंदर स्थित बिंदु का विभव और सतह पर स्थित बिंदु का विभव क्या होता है, समान। और ये ही चालक का गुण है। चालक का क्या है, गुण। चालक के आप केंद्र पे जाओ, कहाँ जाओ, केंद्र पे, सेंटर पे। चालक के अंदर रहो या चालक के सतह तक आओ, तीनों बिंदुओं का विभव के क्यू बट्टा आर ही होता है। और ये चीज जब हम मैं आपको क्या पढ़ाऊंगा, समविभव पृष्ठ, क्या पढ़ाऊंगा, समविभव पृष्ठ, एक टॉपिक है जो आगे हम पढ़ेंगे, तो उसका गुण पढ़ते हैं और उसमें गुण संख्या चार है, प्रॉपर्टी गुणधर्म संख्या चार। और बात ये लिखी हुई है कि चालक की जो सतह होती है वो समविभव पृष्ठ कहलाती है और वो इस सूत्र से है। तो ये आगे याद रखना कि चालक की सतह क्या कहलाती है, चालक की सतह समविभव पृष्ठ, समविभव पृष्ठ कहलाती है। इसको मैं बाद में पूछूंगा आपसे। अब हमें सारे मान पता लग गए, हमें केंद्र पे विभव पता है, हमें उसके अंदर पता है, हमें सरफेस का पता है, और बाहर के विभव का मान आपने कितना ज्ञात किया था, के क्यू बट्टा स्मॉल are. तो इसका ग्राफ भी बना लेते हैं। तो ये ग्राफ है आपका, तो ग्राफ क्या है कि स्मॉल are का मान जीरो, मतलब आप कहाँ पे हो, केंद्र पे। स्मॉल आर कैपिटल आर से छोटा है तो मतलब आप कहाँ आ गए, सतह पे आ गए, सॉरी अंदर आ गए। अगर स्मॉल आर बराबर है कैपिटल आर के तो कहाँ आ जाओगे, सतह पे। और स्मॉल आर बड़ा हो गया कैपिटल आर से, मतलब आप कहाँ स्थित हैं, बाहर स्थित बिंदु पे हैं। मान लेते हैं केंद्र पे इतना विभव आता है, तो ये तो विभव का अक्ष है और ये दूरी का अक्ष है। तो सेंटर पे कितना है, के क्यू बट्टा आर है। तो जितना उसके केंद्र पे विभव होगा उतना ही अंदर भी होगा, अंदर भी वही होगा और सतह तक भी वही होगा। तो जब तक आप केंद्र से सतह तक आओगे विभव का एक नियत मान रहेगा, लेकिन जैसे ही आप सतह से बाहर जाओगे तो विभव और दूरी में संबंध कैसा है, व्युत्क्रमानुपाती का। इसलिए जब आप ग्राफ बनाओगे तो व्युत्क्रमानुपाती का ग्राफ आएगा। तो we outside और आर में क्या संबंध है, व्युत्क्रमानुपाती का। Thank you. अब देखो इसको नोट्स में किस प्रकार से लिखना है वो भी देख लीजिए आप लोग। क्या करना है, माना एक कैपिटल आर त्रिज्या के गोलीय कोश को क्यू आवेश से आवेशित किया जाता है। तो जब बिंदु पी गोलीय कोश के बाहर स्थित होगा तब कैसे ज्ञात करोगे, तो डी वी बराबर कितना होता है, माइनस ई आउटसाइड और डी आर लिखेंगे। अब प्रारंभिक स्थिति कहाँ होगी, अनंत, बाद में कहाँ आएंगे पी, और पी की दूरी कितनी है, स्मॉल are, इसलिए लिमिट क्या रख दी, अनंत से स्मॉल are. यह हो गया E outside of D R. फिर ई आउटसाइड का सूत्र आपको पता है गाउस के नियम से, के क्यू बट्टा R square, one D V का समाकलन वी हो जाएगा, के क्यू कांस्टेंट है, एक बटा आर स्क्वायर डी आर, एक बटा आर स्क्वायर डी आर का समाकलन कितना होता है, माइनस का एक बटा आर, और लिमिट क्या चढ़ी है, अनंत से स्मॉल आर, माइनस माइनस क्या हो जाएगा, प्लस, लिमिट ओपन करोगे upper limit minus lower limit, तो आउटसाइड का मान आ जाएगा। इसी प्रकार से जब सतह पे होंगे तो ये स्मॉल आर का मान किसके बराबर हो जाएगा, कैपिटल आर। तो डायरेक्ट भी कर सकते हो, स्मॉल आर के जगह क्या लिख सकते हो, कैपिटल आर। फिर उसके बाद में कहाँ पे, गोलीय कोश के अंदर, तो स्मॉल आर छोटा होगा किससे, कैपिटल आर से। जो मैंने समझाया था कि लिमिट ब्रेक होगी तो वो बात यहाँ लिखी हुई है। तो यहाँ क्या लिखोगे, यहाँ विद्युत क्षेत्र की तीव्रता आर दूरी पर समान रूप से नहीं बदलती, अतः आर दूरी को दो भागों में क्या करते हैं, विभाजित। एक बार अनंत से कहाँ आते हैं, सतह तक, अर्थात आर दूरी तक, और एक बार कैपिटल आर से कहाँ जाते हैं, स्मॉल are, अर्थात अंदर जाएंगे। इसलिए समाकलन को कितने पार्ट में ब्रेक करके लिखा, दो पार्ट में। सतह का मान कितना होता है, के क्यू बट्टा आर स्क्वायर, और अंदर विद्युत क्षेत्र कितना होता है, जीरो। ये टर्म तो क्या हो जाएगी, जीरो। और इस पूरे मान को आप आगे सोल्व करोगे तो we inside का मान कितना हो जाएगा, के क्यू बट्टा आर. और यही मान कहाँ पर प्राप्त होता है, केंद्र पे, अर्थात सतह का, केंद्र का और अंदर का विभव समान होंगे, के क्यू बट्टा आर. ये इनके मध्य क्या बनाया गया है, ग्राफ, जो मैंने अभी आपको बनाना सिखाया। Thank you.